Topic consumer behavior and here we will study the concept of utility. Utility क्या चीज़ है जिसको अगर हम एक्सप्रेस करते हैं, ये किस पॉजिटिव थीम में अगर हम कहें कि किसी कमोडिटी का नाम है, किसी आइडिया का नाम है, तो अगर हम इसको एक्सप्लेन करें तो यूटिलिटी का नाम पहली दफ़ा इकोनॉमिक्स में जो है ये अठारहवीं सदी में अगर हम एक मैथमेटिशियन है जिसने डैनियल बर्नौली ने इस्तेमाल किया, तो that was that term that was called utility. और अगेन ये कम्बिनेशन था कुछ ग्रीक वर्ड्स का जिसका मतलब था यूज़फुल थिंग या यूटिलिटी या वो चीज़ जो हमारे इस्तेमाल में आ सकती है। और अगर हम दूसरी फॉर्म में कहें तो यूटिलिटी को डिफाइन किया जाता है कि that it is a power of a good, और ये वो पावर है जो वेरी करती है, यानी अदरवाइज देखें तो ये एक हाइपोथेटिकली पावर है कि ये किसी भी शय की वो ताकत जिसके ज़रिए वो किसी ह्यूमन की किसी न किसी डिज़ायर को पूरा कर सके, that will be the utility. So the power of a good or service to human to satisfy human want. और या अगर हम समझ दूसरी फॉर्म में देखें तो सेटिस्फैक्शन या प्लेजर वो जो कंज्यूमर हासिल करता है किसी भी शय के खर्च करने से, तो वो उसकी यूटिलिटी कहलाएगी। तो उसको हासिल करने से, उसको कंज्यूम करने से जो उसको सेटिस्फैक्शन मिलती है, जो उसको प्लेजर मिलता है, जो हैप्पीनेस मिलती है, वो कुछ भी जो फॉर्म में हो सकता है, वो अगर हम देखें तो वो that will be called utility. अब यूटिलिटी की नेचर क्या है, अगर हम यहाँ पे देखें तो यूटिलिटी ऑफ किसी भी जो प्रोडक्ट की है वो चूंकि चेंज होगी। अगर हम कहें तो ये पावर ऑफ ए गुड है, तो लेकिन ये चेंज किस फॉर्म में है, ये एक शख्स के लिए एक पानी के गिलास की अहमियत और है, लेकिन वो जो दूसरा शख्स है जिसको अगर ज़्यादा प्यास लगी हुई है तो उसके लिए उसी एक पानी के गिलास की यूटिलिटी उसी वक्त पर और हो सकती है। लेकिन अगर हम इसी को किसी और तरीके से देखें तो वो ही एक शख्स उसके लिए सुबह के वक्त उस यूटिलिटी को, उस पावर की जो है कमोडिटी की और होगी। ये आजकल अगर मैं कहूँ तो अगर हम एक शख्स जिसको अफ्तार के वक्त जिसको बहुत प्यास लगी होगी तो उसके लिए वही पानी का एक गिलास उसकी यूटिलिटी और होगी। बारिश के वक्त छतरी की यूटिलिटी और है, आपके पाँव में जिस टाइम जूता टूट गया है, आपको ज़ख़म है, तो उस वक्त आपको अगर देखें सवारी की यूटिलिटी और है, और जब आप एक सवारी के अंदर बैठे हुए जा रहे हैं तो जो भी अवेलेबल सवारी अगर आपको मिल भी रही है तो उसकी यूटिलिटी और है। तो इसका मतलब है एक ही शख्स के लिए उसी एक शय या उस सर्विस की।
अहमियत, हैप्पीनेस, कंजम्पशन, वो पावर वो मुख्तलिफ़ औकात में मुख्तलिफ़ हो सकती है, मुख्तलिफ़ टाइम पे मुख्तलिफ़ कीमतें, और ये वेरी करती है उसकी तलब के साथ और उसके साथ जब उसकी इनकम भी बदल सकती है किसी वक्त पे, तो उसके मुताबिक भी ये यूटिलिटी उसकी कम ज़्यादा हो सकती है। अब अगर हम ये देखें तो हमारे लिए अब सबसे अहम चीज़ ये है कि कंजम्पशन या Consumer Behaviour में जब हम कहते हैं कि ये किसी चीज़ की पावर है, तो जिस तरह इलेक्ट्रॉनिक्स में हमारे या फिज़िक्स में हम केमिस्ट्री में जब हम बहुत सारी चीज़ों को इस तरह देखते हैं तो हम उसको कोई ना कोई यूनिट देते हैं, तो वो यूनिट उसकी मेजरिंग कर रहा होता। तो जब यूटिलिटी है तो हमारे पास हमारे पास इसको सॉल्व करने का कोई ना कोई एक यूनिट होना चाहिए था। तो that unit that by which we say the quantity has how much utility, we say the number of utils. So किसी भी कमोडिटी को अगर हम कहें तो हम कहते हैं कि इसकी यूटिलिटी ज़्यादा है तो it is having more utils, जब यूटिलिटी कम है तो it has the less number of utils. लेकिन वो यूटिल इट सेल्फ एक हाइपोथेटिकल यूनिट है जिसको हम किसी भी फॉर्म में मेजर नहीं कर सकते। जिस तरीके से अगर हम कहें कि फिजिक्स में हम कहते हैं कि जी newton that is the force per unit of area, तो हम मेजर कर सकते हैं। ये हमारा जो यूटिल क्वांटिटी को है ये हमारा मेजरमेंट के लिए एक हाइपोथेटिकल टर्म होगा और ये वेरी करेगा perception of person to person, उसकी एज से, उसके टेस्ट से, उसकी प्रेफरेंस से, उसके टाइम से, उसकी इनकम, तो बहुत सारे फैक्टर्स में ये यूटिल्स हम सिर्फ और सिर्फ अपनी थ्योरेटिकल और कैलकुलेशंस के लिए हम कर सकते हैं, हम इसको न्यूमेरिक वैल्यू नहीं दे सकते।